नमस्कार दोस्तों, YouTube channel super 7 से मैं मोहित वैष्णव आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों हम राजस्थान के इतिहास में चौहान राजवंश पढ़ रहे थे और चौहान राजवंश में दोस्तों आज हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे Jalore ke Chauhan। दोस्तों कल हमने कंप्लीट किया था नाडोल के चौहान। नाडोल के चौहान की दोस्तों एक शासक रहते हैं Keertipal चौहान, जो जालोर में आ जाते हैं और जालोर में दोस्तों चौहान वंश की स्थापना करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो शाखा जो शासन करेगी वो है सोनगरा शाखा। तो दोस्तों शुरू करते हैं जालोर के बारे में, यहाँ के शासकों के बारे में, संस्थापक के बारे में, मूल पुरुष के बारे में आदि सब कुछ देखते हैं दोस्तों। इनमें दोस्तों क्या क्या दोस्तों इनका योगदान मिलता है, किन किन का इतिहास मिलता है, तो देखते हैं दोस्तों Jalore ke Chauhan। Jalore के चौहानों में दोस्तों शुरू करते हैं हम Keertipal चौहान से। पहले दोस्तों हम देखेंगे जालोर का नाम, जालोर का प्राचीन नाम मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इनके क्या क्या नाम मिलते हैं, तो दोस्तों शुरू करते हैं जालोर। पहले दोस्तों जालोर के बारे में जानते हैं। जालोर, जालोर का नाम दोस्तों जालोर क्यों पड़ा और इसका प्राचीन नाम क्या था? दोस्तों इसका प्राचीन नाम लेके देखते हैं। इसका प्राचीन नाम मिलता है जाबालीपुर। जाबालीपुर ये क्यों पड़ा दोस्तों? एक जाबाली नामक ऋषि के कारण यह इसका नाम पड़ा दोस्तों जाबालीपुर, जाबाली ऋषि के नाम पर। और दोस्तों बाद में यही जाबालीपुर दोस्तों बाद में जालोर हो गया। एक दोस्तों यहाँ पर जलंधरनाथ की तपोभूमि थी। जलंधरनाथ, जलंधरनाथ की तपोभूमि के कारण इसको कहते थे जलंधर। तपोभूमि के कारण इसको क्या कहते थे? जलंधर। और बाद में दोस्तों यही जलंधर क्या कहलाया? जालोर। एक दोस्तों यहाँ पर जाल वृक्ष की अधिकता के कारण इसको दोस्तों क्या कहा जाता है? जाल वृक्ष की अधिकता, अधिकता के कारण इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? जालोर। तो ये दोस्तों हुए यहाँ के तीन जो जालोर के नाम पढ़ने के पीछे जो रीजन मिलते हैं वो। अब दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ के जो मूल पुरुष हैं उनके बारे में। उसके अलावा यहाँ के जो शासक हैं, छोटे शासक हैं, बड़े शासक मिलेंगे, एक सबसे ज्यादा शासन करने वाले Uday singh मिलेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं जालोर का इतिहास। जालोर के इतिहास में दोस्तों पहले देखते हैं हम शासक के नाम लिख देता हूं दोस्तों। एक है Keertipal, जो यहाँ का क्या है? संस्थापक। Keertipal के बाद में दोस्तों शासक बनेंगे वो बनेंगे Samar singh। Samar singh के बारे में कुछ योगदान मिलता है वो देखेंगे। इसके अलावा दोस्तों इनका कहां से कहां तक कार्यकाल रहा वो देखेंगे। एक दोस्तों शासक मिलते हैं वो मिलते हैं Uday singh। Uday singh के बारे में घटनाएं मिलेंगी दोस्तों। इनके काल में इल्तुतमिश शासक हमला करेगा दोस्तों, इल्तुतमिश के हमले को ये विफल करेंगे। इसके बाद में दोस्तों Uday singh के बाद में जो शासक बनेंगे वो बनेंगे Chaching dev। Chaching dev के बारे में पढ़ेंगे। Chaching dev, Chaching dev. और Chaching dev के बाद में दोस्तों शासक बनेंगे वो बनेंगे Samant singh। Samant singh, Samant singh का दोस्तों इतना बड़ा योगदान नहीं मिलेगा। और Samant singh के जो पुत्र मिलेंगे वो मिलेंगे Kanhad dev। और इन्हीं का दोस्तों योगदान मिलेगा, सबसे बड़ा इतिहास इनका मिलेगा। इतिहास तो दोस्तों वैसे दोस्तों इनमें दोस्तों जो देखा जाता है Uday singh का कार्यकाल सबसे बड़ा है, जबकि दोस्तों स्वर्णिम पन्ने हैं वो Kanhad dev के। दोस्तों शुरू करते हैं Keertipal के बारे में। दोस्तों Keertipal ने दोस्तों ग्यारह सौ और इक्यासी में दोस्तों यहाँ पर स्थापना की है। फिर दोस्तों Samar singh का बयासी से लेके बारह सौ पांच तक, Uday singh का बारह सौ पांच से लेके बारह सौ सत्तावन तक शासनकाल है दोस्तों, बावन साल का शासनकाल है इनका। और दोस्तों इन्हीं के दोस्तों, इनका दोस्तों Uday singh का बावन साल का शासनकाल है। और दोस्तों हम देखेंगे बीकानेर का शासन देखा था हमने, तो बीकानेर का शासक दोस्तों पढ़ा था गंगा सिंह, उनका चौपन साल का दोस्तों लगभग कार्यकाल मिलता है। अब दोस्तों Keertipal, Keertipal के दोस्तों ग्यारह सौ इक्यासी में स्थापना, इतना सा योगदान मिलता है Keertipal का। और एक इनकी उपाधि मिलती है, वो मिलती है राजेश्वर। ये दोस्तों याद रखना है दोस्तों हमें, राजेश्वर, ये याद रखना हमने दोस्तों Keertipal के बारे में। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों जो ज्यादा जानकारी है वो दोस्तों हमने दोस्तों नाडोल के चौहानों के दोस्तों कार्यकाल में देख ली थी, इन्होंने किन से छीना था। इनके बाद में दोस्तों अब हम देखेंगे कि जालोर में स्थापना तो कर दी Keertipal ने, और बाद में Samar singh आते हैं। दोस्तों देखते हैं Samar singh के, Samar singh के कार्यकाल में क्या क्या हुआ। सबसे पहला कार्य मिलता है वो मिलता है जालोर दुर्ग का पुनर्निर्माण। जालोर दुर्ग का पुनर्निर्माण ये किसने करवाया? ये करवाया Samar singh ने। एक कार्य हुआ ये। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने भीनमाल को जीता, नाडोल को जीता। तो ये देखते हैं भीनमाल, भीनमाल इन्होंने जीता नाडोल। इसके अलावा इन्होंने दोस्तों बाड़मेर को जीता। बाड़मेर के कुछ क्षेत्र को दोस्तों इन्होंने जीता था। और दोस्तों इन्हीं के दोस्तों बाद में वंशज रहते हैं जो Kanhad dev के दोस्तों भतीजे रहते हैं शीतल देव, उनके काल में दोस्तों सिवाना का साका होता है, सिवाना बाड़मेर में पड़ता है, तो वो भी देखेंगे दोस्तों हम इसी इतिहास के तहत। अब दोस्तों Samar singh के काल में एक इनकी पुत्री है, वो है लीला देवी। लीला देवी, और इस लीला देवी का विवाह होता है वो होता है दोस्तों चालुक्यों के शासक है भीम सेकंड, भीम सेकंड। और दोस्तों चालुक्य कहाँ के थे? गुजरात के। तो दोस्तों गुजरात के चालुक्य नरेश से दोस्तों विवाह किसका हुआ है? Samar singh की पुत्री है लीला देवी। तो ये हुआ दोस्तों हमारे Samar singh तक का इतिहास। Samar singh के दोस्तों पहले मैं बता दूं एक बार कि इनका जो कार्यकाल वो रहता है वो रहता है ग्यारह सौ बयासी से लेके बारह सौ पांच तक। दोस्तों स्थापना करने के बाद Keertipal की मृत्यु हो जाती है और बाद में Samar singh दोस्तों शासक बनते हैं। अब दोस्तों आता है Uday singh. Uday singh का शासनकाल है बारह सौ पांच से लेके बारह सौ सत्तावन तक का। अब शुरू करते हैं Uday singh के काल में। पहली घटना मिलती है, पहली घटना मिलती है इल्तुतमिश का आक्रमण। इल्तुतमिश का आक्रमण दोस्तों मैं तीसरी बार पढ़ा रहा हूं इल्तुतमिश का आक्रमण। पहले दोस्तों हमने पढ़ा था मेवाड़ का इतिहास, उसमें इल्तुतमिश का आक्रमण हुआ था बारह सौ सत्ताईस में, और उस समय जैत्र सिंह दोस्तों कहाँ के शासक थे? मेवाड़ के। और उनके काल में होता है दोस्तों भूताला का युद्ध, जिसमें इल्तुतमिश की हार होती है। तो इस यहाँ पर है दोस्तों जालोर। जालोर में दोस्तों वो आगे बढ़ता है तो इल्तुतमिश का आक्रमण, और होता कब है? ये होता है दोस्तों बारह सौ अट्ठाईस में, जस्ट भूताला के एक साल में बाद में ये दोस्तों होता है। परंतु होता क्या है दोस्तों, इल्तुतमिश साहब हार जाते हैं। अब इनके बाद में दोस्तों इल्तुतमिश का एक पुत्र रहता है, वो रहता है नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद, इस नासिरुद्दीन महमूद का आक्रमण भी होता है दोस्तों इल्तुत Uday singh पर, परंतु दोस्तों ये भी हार जाता है। अब दोस्तों इसके आधार पर हम क्या कह सकते हैं कि जालोर के जो सोनगरा शाखा है, उसका दोस्तों सबसे शक्तिशाली शासक कौन है? वो है Uday singh, सबसे शक्तिशाली शासक। ये इतिहास मिलता है दोस्तों Uday singh के बाद, काल में। अब इनके बाद में जो शासक बनते हैं, वो बनते हैं Chaching dev. Chaching dev के काल में दोस्तों सबसे बड़ी घटना यही मिलती है कि इन्होंने दोस्तों क्या किया? साम्राज्य का विस्तार, साम्राज्य का विस्तार, साम्राज्य का विस्तार किया। दोस्तों साम्राज्य के विस्तार करने के लिए अनुकूल दशाएँ चाहिए होती है और अनुकूल दशा में इनको सबसे अनुकूल दशा मिली कि दिल्ली के किसी सुल्तान का आक्रमण नहीं हुआ। दिल्ली के किसी भी सुल्तान, किसी भी सुल्तान का आक्रमण इनके काल में जालोर पर नहीं हुआ। तो इससे दोस्तों इनको सुविधा मिली और दोस्तों इन्होंने क्या किया? साम्राज्य का विस्तार। अब इनके बाद में जो शासक बनते हैं वो बनते हैं Samant singh. Samant singh के काल में दोस्तों बड़ा कुछ योगदान मिलता नहीं है, परंतु दोस्तों Samant singh के बारे में जानते हैं। तो इनके काल में एक आक्रमण होता है, वो होता है जलालुद्दीन खिलजी का आक्रमण। जलालुद्दीन का खिलजी का आक्रमण आक्रमण। और दोस्तों इनके बाद में इनके पुत्र बनते हैं शासक, वो बनते हैं Kanhad dev. पहले दोस्तों मैं एक बार Uday singh के बाद में जो Chaching dev शासक बनते हैं इनका कार्यकाल बता देता हूँ। ये बारह सौ सत्तावन से लेके बारह सौ बयासी तक शासन रहते हैं और Samant singh है जो बारह सौ बयासी से लेके और दोस्तों तेरह सौ पाँच तक शासक रहेंगे और उसके बाद में जो शासक बनेंगे वो बनेंगे Kanhad dev. ये बनते हैं तेरह सौ पाँच से लेके तेरह सौ ग्यारह तक शासक और तेरह सौ ग्यारह में होता है दोस्तों जालोर का साका और उसमें दोस्तों वीर गति को प्राप्त होते हैं Kanhad dev और इन्हीं के पुत्र हैं दोस्तों वीरमदेव। वो दोस्तों उसके लिए वीरमदेव की दोस्तों कुछ अलग इतिहास का अलग घटना मानते हैं, वो हम देखेंगे। उसके साथ में दोस्तों हम सिवाना का जो साका है वो देखेंगे। पहले दोस्तों, दोस्तों देखते हैं ये है Samant singh के पुत्र, Samant singh के पुत्र। अब शुरू करते हैं हम दोस्तों Kanhad dev का इतिहास और अलग अलग इतिहासकारों के क्या क्या मत मिलते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी से दोस्तों इनका विवाद रहता है और अलाउद्दीन खिलजी उस समय दोस्तों वैसे तो देखा जाता है तो साम्राज्यवादी नीति का दोस्तों पूरा अनुसरण होता है, परंतु उसके अलावा भी कई कारण मिलते हैं दोस्तों Kanhad dev और दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के मध्य विवाद के। तो देखते हैं दोस्तों Kanhad dev, Kanhad dev व अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी इनके मध्य के दोस्तों जो विवाद है, विवाद के कारण है वो देखते हैं। तो दोस्तों इनमें सबसे पहले हम देखेंगे वो एक पुस्तक मिलती है दोस्तों Kanhad प्रबंध। Kanhad प्रबंध के अनुसार क्या मिलता है, उसके अलावा दोस्तों एक फरिश्ता की पुस्तक मिलती है, वो मिलती है तारीख फरिश्ता, उसके अनुसार क्या मिलता है। एक हमारे मुहणोत नैणसी जी हैं, वो क्या मानते हैं, तो ये सब कुछ देखेंगे दोस्तों हम जो विवाद के कारण है उनमें। तो पहला है दोस्तों Kanhad dev प्रबंध, Kanhad dev प्रबंध। ये पुस्तक है दोस्तों, ये ग्रंथ है दोस्तों, ये किसका लिखा गया है? ये लिखा गया है पद्मनाभ का, पद्मनाभ का ग्रंथ है। और दोस्तों ये पद्मनाभ का जो ग्रंथ है, ये पद्मनाभ कौन है? ये Kanhad dev के दरबारी है। अब इनमें दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी और Kanhad dev के मध्य विवाद का कारण क्या माना जाता है, तो वो देखते हैं। तो इनके मध्य जो विवाद का कारण जो इस ग्रंथ में वर्णित है वो है गुजरात का अभियान। गुजरात का अभियान ये क्या है दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी के दोस्तों दो सेनापति हैं, उलूग खां, उलूग खां और उनके साथ में है नुसरत खां। ये दोस्तों हैं दो सेनापति अलाउद्दीन खिलजी के। और ये किस अभियान पर है? ये है गुजरात के अभियान पर। और गुजरात का अभियान कब होता है? ये होता है बारह सौ अंठानवे। हुआ क्या दोस्तों? दोस्तों गुजरात अभियान के लिए सेना जारी होती है तो सेना मांग करती है दोस्तों जालोर की तरफ से जारी जाने की मांग करती है कि जालोर की तरफ से गुजरात के लिए जाएंगे कौन? अलाउद्दीन खिलजी की सेना। तो ये क्या करते हैं दोस्तों? रास्ते की मांग, रास्ते की मांग करते हैं दोस्तों। जो साम्र, जो शासक है साम्राज्य का जालोर का, वो है Kanhad dev. Kanhad dev से दोस्तों, Kanhad dev से, Kanhad dev से रास्ते की मांग करते हैं कि हमें यहाँ गुजरने दिया जाए, परंतु Kanhad dev क्या करते हैं? ये मना कर देते हैं। अब दोस्तों जब ये मना कर देते हैं तब ये अलग रास्ते से निकलते हैं, बाद की बात अलग है, तो वो देखते हैं। और बाद में दोस्तों ये जब रास्ते से निकल जाते हैं, बाद में दोस्तों ये गुजरात विजय के बाद वापस आते हैं। गुजरात से विजय के बाद पुनः आते हैं दोस्तों, पुनः आते हैं। तो दोस्तों फिर इन्हें रास्ते की प्रॉब्लम मिलती है और जालोर वाले दोस्तों इनको मना करते हैं। परंतु दोस्तों उसके साथ में क्या होता है? उसके साथ में दोस्तों एक जेता देवड़ा सामंत रहता है दोस्तों, जेता देवड़ा। जेता देवड़ा दोस्तों ये जाता है इनकी सेना के बीच में दोस्तों सेना लेके, और बाद में दोस्तों इनको लूट लेता है, नुसरत खां और उलूग खां को दोस्तों लूट लेता है, इनकी सेना को लूट लेता है। और दोस्तों ये भी माना जाता है कि ये दोस्तों जो सोमनाथ मंदिर की दोस्तों जो शिवलिंग थी उसको तोड़ के लाते हैं, तो दोस्तों उसके जो अवशेष रहते हैं उनको दोस्तों जेता देवड़ा लूट लेता है। और दोस्तों ये बात जब पता पड़ती है, ये पता पड़ती है अलाउद्दीन खिलजी को, तो वो दोस्तों सेना लेके भेजता है। वो दोस्तों आइन उल मुल्क मुल्तानी के दोस्तों नेतृत्व में सेना भेजता है। और दोस्तों ये जो कारण है आइन उल मुल्क मुल्ता-, मुल्तानी वाला, ये मिलता है, ये दोस्तों पुस्तक है, वो पुस्तक है तारीख ए फरिश्ता, तारीख ए फरिश्ता। इस पुस्तक में दोस्तों ये वर्णित है कि ये अलाउद्दीन खिलजी आइन उल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में सेना भेजेगा। और ये पुस्तक किसकी है? ये पुस्तक है फरिश्ता की। इसमें क्या है दोस्तों कि यही कारण है दोस्तों, आगे बढ़ रहा है ये कारण कि आइन उल मुल्क, आइन उल मुल्क, मुल्क के नेतृत्व में, के नेतृत्व में Kanhad dev के विरुद्ध, Kanhad dev के विरुद्ध सेना भेजता है। कौन भेजता है दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी। ये एक ही का कार्य है, अलाउद्दीन खिलजी का कार्य है। अल्लाह आइदिन मुल्क मुल्तानी मुल्तानी है दोस्तों ये, आइनुल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में दोस्तों सेना भेजी जाती है Kanhad dev के विरुद्ध। अब होता क्या है दोस्तों, आइनुल मुल्क दोस्तों Kanhad dev से दोस्तों मुलाकात करता है और इनके मध्य एक समझौता होता है। और दोस्तों इसको समझौता, इस समझौते में दोस्तों क्या होता है, समझौते में होता है दोस्तों कि Kanhad dev दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में उपस्थित होंगे। तो Kanhad dev जाते हैं, Kanhad dev जाते हैं एके के दरबार में। ये समझौते का दोस्तों माना जाता है। परंतु दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी भी उनको दोस्तों गौरवपूर्ण पद देगा, उनका सम्मान करेगा, ये सब कुछ बातें रहती है दोस्तों इस समझौते में। परंतु दोस्तों होता क्या है, अलाउद्दीन खिलजी Kanhad dev का सम्मान नहीं करता है और दोस्तों वो कहता है कि हिंदुओं के कोई भी शासक उनके सामने टिक नहीं पाया। तो Kanhad dev आ जाते हैं जालोर, और जालोर आ जाते हैं इस बात से नाराज होकर। और दोस्तों जालोर आकर वो क्या करते हैं, युद्ध की तैयारी। जालोर आकर युद्ध की तैयारी, युद्ध की तैयारी ये कौन करते हैं दोस्तों, अलाउद्दीन जो Kanhad dev है वो। तो एक कारण हो गया दोस्तों इनके मध्य विवाद का तारीख फरिश्ता के अनुसार, एक हो गया Kanhad dev प्रबंध के अनुसार। अब दोस्तों हमारे नैणसी जी हैं वो क्या मानते हैं कि दोस्तों तारीख फरिश्ता के अनुसार जो समझौता होता है उसमें दोस्तों Kanhad dev नहीं जाते हैं, उसमें दोस्तों कौन जाते हैं, वीरमदेव। ये कौन मानते हैं, मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी जी। इनकी दोस्तों एक किताब मिलती है, वो मिलती है नैणसी री ख्यात। उसमें दोस्तों क्या लिखा गया है, उसमें यह लिखा गया है कि दोस्तों Kanhad dev की जगह कौन गए हैं, वीरमदेव। तो वीरमदेव गए, वीरमदेव गए एके के दरबार में, यानी अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में कौन गए हैं दोस्तों, वीरमदेव। ये कौन लिखते हैं, नैणसी जी। प्लस वो लिखते हैं कि वीरमदेव से अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री है फिरोजा, ये दोस्तों प्रेम कर बैठती है, फिरोजा प्रेम करती है और दोस्तों उनसे शादी का प्रस्ताव, शादी के लिए मांग करती है। शादी के लिए मांग किनसे करती है दोस्तों, शादी के लिए मांग ये कौन करती है दोस्तों, फिरोजा। और किससे करती है, वीरमदेव से। परंतु वीरमदेव क्या करते हैं, वीरमदेव उनको मना कर देते हैं। वो दोस्तों मुस्लिम लड़की से शादी करना नहीं चाहते थे, मना कर देते हैं। और मना कर देते हैं और बाद में क्या करते हैं दोस्तों, वो आ जाते हैं जालोर, जालोर आ जाते हैं, जालोर आ जाते हैं। और दोस्तों इसके बारे में जब अलाउद्दीन खिलजी को पता पड़ता है तो अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी एक धाई माँ रहती है, धाई माँ, इस धाई माँ रहती है किसकी, फिरोजा की। इस धाई माँ के नेतृत्व में, धाई माँ के नेतृत्व में, नेतृत्व में सेना, सेना भेजता है, सेना भेजता है और जिससे लड़ता हुआ दोस्तों वीरमदेव मारा जाता है, वीरमदेव मारा जाता है, वीरमदेव मारा जाता है। और दोस्तों जब उसका जो सर कटा सौ दोस्त दोस्तों जो उनका सर कटा हुआ जब जाता है दिल्ली फिरोजा के सामने, तो फिरोजा क्या करती है दोस्तों, फिरोजा उसे देखकर उसे देखकर यमुना में कूद जाती है और दोस्तों खुद भी अपनी जो लीला है वो समाप्त कर लेती है। तो फिरोजा यमुना में कूद जाती है। ये कौन लिखते हैं हमारे, ये हमारे लिखते हैं जो मोहन और नैणसी जी हैं वो। ये हुआ दोस्तों पहला कारण ये। दूसरा कारण तारीख फरिश्ता के अनुसार फिर हमारे नैणसी जी आ गए और दोस्तों ये घटना मिल गई मोहन और नैणसी जी के अनुसार कि फिरोजा की जो प्रेम की घटना है वो, और फिरोजा जब मर जाती है तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी उससे नाराज होता है और दोस्तों अभियान के लिए तैयार होता है। तो ये कारण बन रहे दोस्तों जो उसके Kanhad dev के और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य विवाद के जो कारण हैं वो हैं। अब दोस्तों जो सबसे बड़ा कारण माना जा सकता है वो आ रहा है अब, और उसमें है दोस्तों दशरथ लाल शर्मा है दोस्तों, दशरथ लाल शर्मा, दशरथ लाल शर्मा ये मानते हैं, ये कारण है दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग कारण भी माना जा सकता है और दोस्तों सबसे ज्यादातर माना जाने वाला कारण भी यही है। दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी चाहता है दोस्तों गुजरात पर अधिकार। जब दोस्तों हम राजस्थान का इतिहास पढ़ रहे हैं, पढ़ते हैं तब मेवाड़ दोस्तों हमने देखा था, उसके अलावा दोस्तों हमने जब रणथंभौर देखा था तो उसके बाद में दोस्तों हमने देखा था कि जो अलाउद्दीन खिलजी है उसका जो सबसे बड़ा मानने का दोस्तों जो मिलता है वो मिलता है कि गुजरात पर अधिकार, गुजरात पर अधिकार। और इसके लिए वो क्या क्या करता है दोस्तों, अधिकार। उसको दोस्तों रास्ता चाहिए, गुजरात पर अधिकार करना चाहता क्यों दोस्तों? गुजरात में दोस्तों व्यापार वाणिज्य जो था वो समृद्ध था और दोस्तों जिसका उस पर अधिकार था उसका रेवेन्यू वगैरह सब बढ़िया था। तो यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी बैठा, ये है दिल्ली। अब वो यहाँ से जाता है रणथंभौर, तो सवाई माधोपुर में रणथंभौर में दोस्तों 1301 में शाखा होता है, हमने देखा था दोस्तों रणथंभौर में इतिहास पढ़ रहे थे तब। उसके बाद में यहाँ आता है मेवाड़, मेवाड़ में दोस्तों 1303 में होता है और उस समय दोस्तों रतन सिंह शासक रहते हैं। फिर दोस्तों वो आता अभियान के लिए जालोर है, परंतु दोस्तों जालोर का जब वो घेरा डालता है तब उसको सिवाना वाले परेशान करते हैं, तो हम पहले सिवाना चल लेते हैं। सिवाना पड़ता है दोस्तों बाड़मेर में और यहाँ करता है वो 1308 में, 1308 में अभियान, और यहाँ पड़ता है हमारा जालोर, ये पड़ता है 1311 में। जब इस दोस्तों रास्ते को देखा जाता है तो दोस्तों देख लीजिए आधा राजस्थान कवर हो रहा है और गुजरात पर अधिकार हो रहा है। ये रास्ता दोस्तों सुदृढ़ उसको प्राप्त हो जाए तो गुजरात पर उसका अभियान दोस्तों सफल रह सकता है। आगे जब वो दोस्तों रेवेन्यू वगैरह की बात आती है तो दोस्तों गुजरात पर अधिकार है तो अलाउद्दीन खिलजी का दोस्तों जो रेवेन्यू वगैरह है उसकी दोस्तों राजकोष है वो भरपूर भरा पड़ा रहेगा अगर उसका दोस्तों ये रास्ते पे अधिकार हो जाए तो। ये दोस्तों रेलेवेंट कारण माना जाता है दशरथ लाल शर्मा के अनुसार जो कारण दिया जाता है वो, और इसी के आधार पर 1301, 1303, 1308 और 1311 में दोस्तों अधिकार किया जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चार दोस्तों रियासतों के ऊपर, और दोस्तों बाद में दोस्तों इनको रास्ता मिल जाता है गुजरात हेतु। अब दोस्तों शुरू करते हैं हमारा जो अलाउद्दीन खिलजी का जालोर पर अभियान होता है वो।
शुरू करते हैं दोस्तों जालोर पर आक्रमण। जालोर पर आक्रमण आक्रमण। दोस्तों सेनापति है अलाउद्दीन खिलजी का, वो है कमालुद्दीन गुर्ग। ये है दोस्तों जालोर का दुर्ग। मान लीजिए ये है जालोर का दुर्ग और यहाँ पर दोस्तों दुर्ग बना। हुआ क्या दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी ने 1308 में 1308 में कमालुद्दीन गुर्ग कमालुद्दीन गुर्ग को भेजा, गुर्ग को भेजा। कहां पर आक्रमण करने के लिए? वो करने के लिए भेजा जालोर पर आक्रमण करने के लिए। कमालुद्दीन गुर्ग आता है और दोस्तों यहां पर घेरा डाल देता है। घेरा डाल दिया दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग ने। और पास ही में दोस्तों एक दुर्ग पड़ता है, थोड़ा सा दूर है दोस्तों, वो है सिवाना, सिवाना। और ये पड़ता है बाड़मेर में, ज्यादा दूर नहीं है दोस्तों वैसे तो बाड़मेर में। यहाँ पर दोस्तों सिवाना का दुर्ग है। जब ये घेरा डाले हुए रहते हैं तो दोस्तों ये इनको परेशान करते रहते हैं। पहले तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर शासक कौन है, वो है शीतल देव, शीतल देव या उन्हीं का नाम मिलता है, वो मिलता है सातल देव, सातल देव। ये दोस्तों क्या है यहाँ के सातल देव, ये है दोस्तों शासक। और ये है कौन? ये है Kanhad dev के भतीजे, Kanhad dev के भतीजे। तो कौन है दोस्तों शासक? वो है दोस्तों शीतल देव। अब ये दोस्तों अपने जब चाचा को देखते हैं परेशानी में तो ये दोस्तों इन पे आक्रमण करते रहते हैं, इनको परेशान करते रहते हैं और दोस्तों जो रसद सामग्री होती है वो दोस्तों किले तक पहुंचाते रहते हैं। तो दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग ये देखता है कि दोस्तों उनको पहले ये परेशान कर रहे हैं तो इन्हीं के ओर दोस्तों बढ़ना जरूरी है। और दोस्तों इस समय जब वो खबर भेजता है अलाउद्दीन खिलजी के पास में, तो अलाउद्दीन खिलजी भी आ जाता है। और दोस्तों 1308 में जालोर का अभियान है उसको छोड़ दिया जाता है, तो इसको छोड़ दिया, छोड़ दिया। और दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी भी आ जाता है दिल्ली से, और दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग भी आ जाता है। और दोस्तों ये आकर क्या कर देते हैं, ये डाल देते हैं घेरा किसके ओर, सिवाना की तरफ। और दोस्तों यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी एक नीति का पालन करता है, जिस प्रकार दोस्तों वो रणथंभौर में किया था, अभी दोस्तों वो सिवाना में करेगा। चित्तौड़ में दोस्तों उसको ऐसा कोई विश्वासघाती मिलता नहीं है, उसमें दोस्तों उसी की चालें होती है, बाद में दोस्तों वहां पर भी साका होता है। तो दोस्तों यहाँ पर वो क्या करता है, यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी आया एक तरफ से, और 1308 में दोस्तों ये सब कुछ चल रहा होता है। 1308 में दोस्तों आता है और दोस्तों यहाँ पर जो भाईला पंवार, ये दोस्तों होता है विश्वासघाती। भाईला पंवार को दोस्तों खरीद लेता है कौन दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी। और दोस्तों ये एक गो रक्त डाल देता है, गो रक्त डाल देता है, डाल देता है कहां पर दोस्तों ये डालता है, वो डालता है दोस्तों जो जल स्रोत होता है उसमें, जल स्रोत। और दोस्तों उसको पीते नहीं है। और दोस्तों ये जो शासक है राजपूत, ये दोस्तों लड़ने का फैसला करते हैं। और दोस्तों भाईला पवार के दोस्तों विश्वासघात से दोस्तों और जो ये सब कुछ चल रहा होता है उससे दोस्तों क्या होता है, सिवाना में दोस्तों अधिकार हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी का। और दोस्तों यहाँ पर जो किलेदार बनता है वो किलेदार बनता है कमालुद्दीन गुर्ग, किलेदार बनता है कमालुद्दीन गुर्ग। ये बन गया दोस्तों यहाँ पर किलेदार। और दोस्तों जो इसका नाम बदलेगा वो नाम बदल के करेगा, वो करेगा खेराबाद। सिवाना का नाम क्या किया गया दोस्तों? खेराबाद। ये हुआ सिवाना का जो शाखा है वो। यहाँ पर हुई हमारे दोस्तों सिवाना की जो घटना मिलती है वो कंप्लीट। सिवाना का दोस्तों हमने शाखा देखा। एक बार मैं पुनः आपको बता दूंगा दोस्तों कि अलाउद्दीन खिलजी के जो अभियान थे उनमें कौन कौन से विश्वासघाती थे और कौन कौन से दोस्तों शासक थे। अब दोस्तों हमारा जो आता है वो आता है इंपॉर्टेंट जालोर का अभियान। दोस्तों यहाँ से फ्री होने के बाद यहाँ आते हैं अलाउद्दीन खिलजी और साथ में कौन आते हैं? कमालुद्दीन गुर्ग। दोस्तों किलेदार तो बन गया परंतु साथ में आता है दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग। और यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी एक विश्वासघाती को ढूंढता है, वो होता है दैया सरदार बीका। दैया सरदार बीका ये दोस्तों क्या करता है, ये करता है दोस्तों दुर्ग के भेद बता देता है अलाउद्दीन खिलजी को। और आक्रमण जब जालोर पे दोस्तों सब कुछ ऐसा चल रहा होता है तो दोस्तों लड़ने का फैसला करते हैं, वो करते हैं Kanhad dev. और Kanhad dev और दोस्तों इनके मध्य एक माना जाता है मालकाना का युद्ध हुआ, परंतु दोस्तों उसका इतना रिलेवेंट दोस्तों मिलता नहीं है, तो दोस्तों मलकाना के युद्ध को छोड़ते हैं। और दोस्तों यहाँ पर दैया सरदार बीका की वजह से दोस्तों हार कौन जाते हैं? Kanhad dev. Kanhad dev हार जाते हैं। और दोस्तों Kanhad dev को दोस्तों वीर गति को प्राप्त होते हैं लड़ते हुए अलाउद्दीन खिलजी से। और दोस्तों अधिकार हो जाता है, वो हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी का कहाँ पर? जालोर पर। और दोस्तों ये जो घटना मिलती है ये होती है 1311 में। तो जालोर का साका है वो कब होता है? 1311 में। ये जालोर का साका है। और 1308 में कहाँ का साका होता है? वो होता है दोस्तों सिवाना का। सिवाना का साका 1308 में। और दोस्तों जो जालोर का साका वो 1311 में होते हैं। और दोस्तों इसमें Kanhad dev वीर गति को प्राप्त होते हैं और अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है। और यहाँ का जो नाम किया जाता है वो किया जाता है जलालाबाद। जलालाबाद किसका नाम कर दिया जाता है दोस्तों? जालोर का। तो ये हुआ दोस्तों हमारे जो Kanhad dev के बारे में जो जानकारी मिलती है वो। और दोस्तों यहाँ पर किसको बनाया जाता है? तो यहाँ पर बनाया जाता है वो दोस्तों बनाया जाता है जो मित्रता हो जाती है दोस्तों वो हो जाती है अलाउद्दीन खिलजी। और Kanhad dev के छोटे भाई हैं वो है दोस्तों मालदेव, मालदेव सोनगरा, मालदेव सोनगरा। और इनका दोस्तों एक नाम मिलता है, वो मिलता है मुछाला मालदेव, मुछाला मालदेव। और दोस्तों ये मुछाला मालदेव है, ये बाद में दोस्तों चित्तौड़ के दोस्तों किलेदार बनेंगे, चित्तौड़ के किलेदार भी बनेंगे, चित्तौड़ के किलेदार भी कौन बनेंगे? मोछाला मालदेव। और उन्हीं के दोस्तों एक वंशज है, वो है दोस्तों बनवीर, बनवीर सोनगरा। इस बनवीर सोनगरा से दोस्तों कौन छीन लेगा दोस्तों चित्तौड़, वो छीते छीनेगा सिसोदा गांव का हमीर, और वहां पर दोस्तों पुनः स्थापना होगी सिसोदिया वंश की, और हमीर, ये हमीर छीन लेता है। और दोस्तों स्थापना किसकी होती है मेवाड़ में? सिसोदा की। तो यहाँ हो गया दोस्तों सिसोदा शाखा की, यहाँ हो गया दोस्तों हमारे जालोर का इतिहास कंप्लीट। यहाँ पर दोस्तों हमने देखा कि Kanhad dev वीरता से लड़ते हैं परंतु हार जाते हैं, वीरमदेव के बारे में देखा, और दोस्तों यहाँ हमारे जो Jalore ke Chauhan कंप्लीट होते हैं। आज के लिए दोस्तों इतना ही, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल super 7 को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।